केसे हो केमेस्टर इंसेट चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज अपने पढ़ने जा रहे हैं पी ब्लोक करने जा रहे हैं तो इसको याद करते वे चलेंगे तो बात करते हैं गुरूप 15 एलिमेंट के अंदर कौन कौन से होते हैं नाइट्रोजन फॉस्पोरस आर्सनिक एंटिमनी बिसमत और एंप सी इस दा मोस्को वियम और भी और यहन भी थके जो यह मोस्को वहं है वोे सिंथेटिक रइडियो एक्टिव threads यहाद को याद रखना की यि US यह थे पहले डिसकवरी नहीं हो आता और चल रहा था अप युट है ठीक है बस इतनी बात है इसकी अब आगे दो क्या है chemical properties chemical properties के अंदर कि फर्स बोलाएं नोने common oxidation state कोन कोन से होती है अरे कोन कोन से होती है माइनस थ्री प्लस थ्री और प्लस पाइब ये इसकी common oxidation state होती है हर एक लाइन अपना एक तो यह वाली बात होगी दूसरा है अगर टूब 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 चलेंगे तो तो बिल्कुल आपको पता है तो इलेक्ट्रोन लेने की की टेंडेंसी ही होगी है तो बिल्कुल कि आपको पता है बिश्मुद जो है वो कैसा होता बिश्मीथ ऑगी की स्टेबिटी कि इसका रिजन कै इसका रिजन गया है due to the मतलब क्या है जो एक्ट्स होती है ना वह नोक्रीट के साथ में इतने क्लोज लिवांस्ट हो जाते हैं निकल नहीं पाते प्लक्रेट्र के पार्म, स्ब्स्वर्शना की कीक्रीस होती है टोप टो बोटम जाएंगे तो और प्लस त्री ऑक्सिन स्टेट की स्टेविटी इनकीज होती है क्लियर है बात चलो आगे देखो कुछ इंपोरेंट बाते हैं पूरे पी ब्लोक से रेलेटेड बात कर रहे हैं वोरोन कार्बन नाइकॉजं ऑक्सिजन और फ्लोरीन ये इसका बेहबियर इनके बाकी के गृुप के जो इलेमेंट से उनके बेहबियर से कुछ अलग है इसका reason क्या है वो सुनों, first, इनकी high electron negativity होती है respect to the group, अपने group के according बात करें, तो इनकी electron negativity ज्यादा होती है, electron negativity का सिधा सा fund है, general way में कि top to bottom जाएंगे तो electron negativity क्या होगी, क्या होगी, decrease होगी, तो इनकी high होगी, दूसरा, इनकी size क्यों होती है, और सबसे बड़ी बात, और सबसे बड़ी बात, absence of d orbitals, क्योंकि यहाँ पर क्या नहीं होता है, d orbital नहीं होता है, उसकी absence होती है, इसकी वज़े से यह अपने आउटरमो सेल में ज्यादा से ज्यादा कितने electron fill कर सकते है, 8 electrons, उससे ज्यादा नहीं, इसलिए अब बोलते हो ला, कि चलते हैं, आगे देखो क्या बोला है, pretty important important बते हैं, they form P pi P pi multiple balls with itself, खुद के साथ कौन से इनकी बात कर रहे हैं, and with their elements having small size and high electronegativity, देखो क्या बोलना चाहरा है, यह कहना चाहरा है कि इसे carbon nitrogen oxygen की बात कर रहे हैं, आपने देखा होगा कि carbon carbon है, वो double bond खुद के साथ में बना रह है, carbon double bond nitrogen के साथ में बना रहे हैं, carbon triple bond nitrogen के साथ में बना रहे हैं, अरे बना रहे हैं, तो यहीं बोला है, और कौन से bond है, सारे के सारी P pi P pi bond है, multiple bonds with itself, खुद के साथ भी हो सकता है, और other elements, कौन-कौन से जिनकी size क्या होती है, small होती है, या फिर उनकी electricity high होती है, समझ में ही बा है, कि nitrogen के बाद में phosphorus है, oxygen के बाद में sulfur है, वो यह कहना चाहरा है statement कि वो P pi P pi bond का formation नहीं कर सकते है, reason क्या है, no effective overlapping, effective overlapping से यह बता सरता है, कि orbital की size क्या है, बड़ी है, इसलिए उनकी effective overlapping नहीं होती है, और वो क्या नहीं कर सकते है, P pi P pi bond का formation नहीं कर सकते है, जैसे आपने double bond N में देखा होगा, लेकिन phosphorus को आपने इसा देखा होगा, P4 की फूम में, P, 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 बिल्कुल देखा है, मैं आगे और बोलू तो इसके अंदर अपने oxygen को O double bond O देखा है, ठीक है, देखो, exist, जैसे S2 की बात करें, तो S2 exist है, 1000 Kelvin temperature की उपर exist कर सकता है, लेकिन, अगर मैं इसकी बात करूँ कि यह exist किसमें करता है, और बात करें, तो S8 और S6 molecule होते है, तो single bond में exist करें, बिल्कुल करें, S8 की structure से कुछ होती है, और सब देखें, यहां क्या लगा दिया, सब देखें, सब देखें, सब देखें, सब देखें, सब देखें, क्राउन सेब जोसको बोलते हैं, S8, ठीक है, आगे बात करें, क्या बोला है, single NN, exam में पूछा हुआ है, वो भी J एडवांस तब, single NN bond is weaker than the single PP bond, because of high inter-electronic repulsion of non-bonding electrons, क्या करना चाह रहा है, कि जो nitrogen, nitrogen है, उसका single bond है, उसकी single bond है, वो क्या है, weak है, compared to the PP, क्योंकि यहाँ जो यह intra-electronic repulsion है, bond की length होटी है, intra-electronic repulsion ज्यादा हो रहा है, और repulsion ज्यादा हो रहा है, तो इसका मतलब यह bond easily break होना चाह रहा है, इसलिए यह क्या हो गया, weaker bond, weaker हो गया देन दा PP, single की बात करी है, triple की बात नहीं करी है, आगी क्या बोला है, nitrogen cannot form D-Pi-Pi bond, यह कर रहा है कि nitrogen है, कौन सा bond का formation नहीं करता है, D-Pi-Pi का, आपने देखा होगा, कि यह nitrogen है, वैसे भी आपको बता है, कि 10 electron हो गए, तो कैसे participate करेगा, due to the absence of d orbitals, ठीक है, तो यह वाला formation नहीं होता, लेकिन phosphorus की case में, और आपने यह सब को देखा है, अब अच्छे से कोई दिक्कत है नहीं है, बिल्कुल, ठीक है, आगे बात करें, आगे क्या बोला है, properties of hydrates of group 15 elements, यह पड़ी important है table, पूरी table ही important है, कैसे important है, यहाँ से हर एक line अपना किशन देखे जाती है, वो क्या किशन देखे जा रही है, वो सुनो देखो, melting point, melting point, अच्छा थोड़े सा, यहाँ पर बोले melting point और boiling point, एक जन्नल वे में बात करें, तो melting point के case में अपने यह कहते हैं, और boiling point में की molecular weight जैसे increase होता है, melting point और boiling point increase हो जाते हैं, लेकिन जैसे boiling point के case में, और इनकी बात करें, और अच्छे से melting point की, तो hydrates of bonding, अपना एक अलग करते हैं, ठीक है, तो melting point के case में जो order आता है, वो क्या आता है, NH3, NH3 का melting point सबसे ज़्यादा hydrogen bonding होती है, इसलिए, बाकि अपने जो order लिखा हो कैसे लिखा है, molecular weight, यह hydrogen bonding से इसलिए ज़्यादा है, बाकि का molecular weight की वाज़े से हैं, ठीक है, दूसरा boiling point की बात करें, तो boiling point की case में देखो, कि यहाँ पर कौन dominant हो रहा है, molecular weight, उसके बाद में hydrogen bonding का case आ रहा है, और उसके बाद है molecular weight, मतलब इस case में, समझना अच्छे से हैं, कि यहाँ पर dominant कौन हो गया है, in case of the boiling point, कौन हो गया है, molecular weight, जब इस case में कौन dominant है, hydrogen bonding, बस यह दिया रखना है, तो हाँ, उसके बाद वापिस hydrogen bonding का रहा है, then the molecular weight, तो यह दो order है, यह आपको अच्छे से याद रखने, two orders, फिर basic city order की बात करें, इंदा general, आपको पता होना ची अच्छे से, कि top to bottom जाहेंगे, तो basic strength hydrates की क्या होगी, क्या होगी hydrates की basic strength, कम होगी, मतलब सबसे ज़्यादा basic होन होगा NS3, और सबस reducing character की बात करें, तो सबसे ज़्यादा strongest reducing agent की बात करें, तो reducing agent की बात करें, अब देखों यहापे, stability of hydrate, यह related bond dissociation energy से, किसे related bond dissociation energy, मतलब आपको पता है कि NH bond है, उसका break होना, यह मैं बोलू कि इस case में, जो bond dissociation energy हो ज़्यादा है, फिर दिर दिर क्या होती जारी है, कम होती ज होती जारी है, इस case की बात करें, कि stability, तो सही बात है, जिसकी bond dissociation energy ज़्यादा होगी, उस case में, उसके hydrate की stability भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, यह भी बड़ा important है, यह भी पुछा हो एक्जाम में, बढ़ी पूछेंगी कि एक्जाम में, question क्या दे दिया, कि which of the following is correct for the stability of hydrates for chair order दे दिये, इसकी को आगे पीचे कर दिया, कौन सा होगा, तो अपने आप में important हो गया, बिल्कुल important हो गया, कहीं को दिक्कत नहीं है, चलते आगे, सबसे पहले हैं क्या discuss करने जा रहे हैं, डाइ-nitrogen, nitrogen gas की बात कर रहे हैं, अब जब को इसके इंदर क्या है, general method of preparation की बा थोड़ा से ध्यान रखना है कि NH4, NO2, क्या बना रहा है, N2, यह मैं अभी बता रहे हैं, और NH4, NO3 है, तो वो क्या बना रहा है, N2, यह दोनों चीज़ को अच्छे से आप रखना आप, क्योंकि ज्यादा तर यहीं दिक्कत आती है, अमोनियम नाइट्राइट है, वो बना रहा है, N2, अमोनियम नाइट्रेट है, वो बना रहा है, N2O, आप क्या करो, एक सिंपल साइक काम करो, इसमें से S2O निकाल दो, और इसमें से भी S2O निकाल दो, जितना निकलना है, तो कितना S2O निकलना है, 2S2O, बाकिया क्या बच पर इसमें एंटू तो यह एक याद रखने वाले बात हो गई अब देखो। अमोनियम डाइक्रोमेट को हीट करेंगे तो एंटू नाइटरजन के सब्सक्राइब हो गया और सियाटो थी बनेगा जिसका क्लर के साथ होता है ग्रीन दूसरा प्रिप्रिशन हो गया मतलग इसका नाइटरजन का क्या एक तो अपन आमोनियम नाइट्राइट के साथ की रेक्शन की बात कर रहे हैं और दूसरा अमोनियम डाइक्रोमेट बड़ी इंपोटेंट रेक्शन है बेरियम ऐजाइड और सो दिम अजाइड इनका जब थर तो फोर में क्या O है यह इंहें इनमें हो रही है कि इन यह उन्हों ने च्छटा से क्यूशन यह कर लिया है कि एंड टू है वो लेस रिएक्टिव क्यों है रूम टेंपरेचर पर तो आपको पता है कि एंड जो ट्रिपल बॉन एं है उसकी बॉन्ड जो डिसेशन एनर्जी है 941 की बात करें अपन तो उसकेस के अंदर यह एनर्जी ज्यादा है इसलिए लेस रिएक्टिव है ठीक है आके हैं अमोनिया सबसे पहले अमोनिया के बारे में क्या क्या चीज़ें हैं वो देख लेते हैं फर्स्ट अमोनिया में किसका जनल मेथड और प्रिप्रिशिन क्या क्या है तो अमोनिया में क्या करें यूरिया यूरिया की सब्सक्राइब और सब्सक्राइब किसे करा रहे हैं किसी बेस के साथ में तो होगा क्या है यहां से यह सब्सक्राइब भी उसके साथ सबस्क्राइब अक्तिए करते हैं कि बिलकुल समझ में अरिया बद बड़ी इंपॉर्टेंट बड़ी इंपॉर्टेंट और लाजज स्केल हेबर प्रोसेस यह पर प्रोसेस बड़ा इंपोर्टनेट है कैसे कि पहले तो एंट्टू थी यहां पर जो हीटो फोमेशन दे रखा हो माइनस 46.1 किलोजूल पर मॉल दे रखा है ठीक है कौण सी रेक्शन होगी एक्जो थर्मिक तो यहां से पूछ के लिए दा है कि first of all कि what is the hyper process second what is the favorable condition for the hyper process तो जो hyper process है वो तो यह है और उसकी favorable conditions क्या-kया है वो देखोआ बच्छे से हाई प्रिशर टूहंडे टीम ली चेटेले प्रिंसीपल में सारी बाते आपने यह डिसक्स करते हैं 11th क्लास के अंदर क्या क्या है आपको पता है कि जिदर number of gases molecules कम होंगे compare to other side तो इधर जादा है इधर 4 है 4 moles बोलो तो इधर 2 है तो reaction कि जिदर जाएगी जिदर कम होगा अगर प्रेशर को increase करेंगे तो तो high pressure is the favorable condition for formation of the Heber process second one is the low temperature temperature क्योंकि आपको पता है reaction कौन सी है exothermic तो temperature कम ही रखना होगा और third जो है इसमें catalyst कौन सा काम में लेते हैं iron oxide लेते हैं with small amounts of K2O and L2O3 तो कभी कभी आपसे पूछ ले पस question की चीज़ें बारी की है जो आप याद रखलो कि क्या चीएगा हेबर प्रोसिस की case में favorable condition high pressure low temperature और catalyst कौन सा iron oxide with small amounts of K2O and L2O3 clear हो याँ तकी बात छोटी छोटी चीज़ें एक एक दो तो बार और आप देखोगे तो याद होती चली जाएगी अब देखो आगे बात करें आगे क्या बोला है एक question दिया है question क्या बोलना चाहरा है that compound that does not produce nitrogen gas by thermal decomposition यह कह रहा है कि कौन सा इन में compound है कौन सा इन में compound है जो क्या नहीं कर रहा है nitrogen gas नहीं produce कर रहा है किस पे by the thermal decomposition तो देखो one by one सरते है अगर मैं इसकी reaction कर रहा हूँ thermal decomposition तो आपको पता NH4, NH2 nitrogen gas release कर रहा है बागे S2 निकल जाएगा बागे 2S2 इसकी बात करें तो थोड़ दिर पहले देखा है कि करवाएंगे तो क्या निकले गाएं यहां पर क्या नहीं होगा N2 gas release नहीं होगी बिल्कुल देखा है nitrogen gas release हो रही है और इसमें भी देखा है पने heat करेंगे तो इसमें nitrogen gas release हो रही है प्लस CR2 O3 release होगा ammonium dichromate तो पुछा क्या है कि किस से नहीं होगा तो answer क्या देखा है अपना second second is the correct answer J.E. में पुछा हुआ है NEET में भी ऐसी questions पहले पुछे है तो आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा गोर प्रमायेगा मेरे भाई आगे देखो क्या बोल रहा है question बड़ा ही important है exam ही पुछा हुआ होई लेकर आ रहे है क्योंकि पुछेंगे क्या इन्ही को modify करके कुछ पूछ दे रहेंगे तो उन्हीं पर बात कर लेते है बोला क्या best on the compounds of group 15 elements the correct statement अपन group 15 elements की बात कर रहे है और कुछ statement दे रहे हैं कुछा क्या है कौन-कौन से correct statements है तो देखो first बोला है Bi2O5 is more basic than N2O5 oxides की case में क्या बोलते हैं पन कि जैसे जो भी element है oxygen से distance बनागते वे चलेगा महला दूर जाते चलेगा तो उसकी acid character कम होती जाएगी basic character increase होती जाएगी बिल्कुल ही बात है तो यहां पर बोला है Bi2O5 is more basic than N2O5 बिल्कुल सही बात है N2O5 तो acid के है और यह Bi2O5 उपर से निसे जाएगी तो क्या होता है basic nature क्या होती है oxides की increase होती जाती है तो यह statement तो इसका बिल्कुल सही है second बोला है NF3 is more covalent than Bi3 तो बिल्कुल सही बात है Bi2O5 है क्या metal है तो यहां जो bonding है Bi2O5 इसकी electronegativity कम है जबकि इस case में क्यान की electronegativity nitrogen की ज़्यादा है means this is the more covalent than the Bi3 बिल्कुल सही बात है यह भी कोई दिक्कत नहीं है फिर करा PS3 boils at lower temperature than NS3 बिल्कुल आपको थोड़ देल पहले अपन ने देखा था कि boiling point है वो ammonia का ज़्यादा है compared to the PS3 तो ammonia का ज़्यादा है तो PS3 का boiling point के ओप ज़्यादा कम तो lower temperature भी क्या हो जाएगा यह बोइल्स हो जाएगा यह बात भी ठीक है दी कह रहा है the NN single bond is stronger than the PP single bond नई NN single bond is weaker compared to the PP आपको बता यहाँ पर electronic repulsion होता है समझमारी बात थोड़ देल पहले डिस्क्स किया था मतलब यह statement अपना क्या हो गया है आपर wrong हो गया तो question के according कौन-कौन से statement सही है ABC मतलब यह more than one correct में आपको तो यहाँ पर concept को build करना है तो यह concept को पर इस तरीक से यहाँ पर build कर सकते है चलते हैं आगे आगे की बात करें तो आगे क्या है oxides of nitrogen अपने यह बात करी है nitrogen की oxides की तो कौन-कौन से oxides है उनकी क्या-क्या important सीज़े है वो अपन discuss करते हैं चल रहे है तो पहले तो आपको यह पता है कि N2O कितने oxides की अपन यहाँ बाते करी है जो सारे अपन ने जो discuss किया है वो क्या क्या है N2O, NO, N2O3, NO2, N2O4 और N2O5 यह सारे oxides है जो भी यह table बनाई है मैंने NCRT से ही बनाई है NCRT के अंदर दे रहे है बस वहाँ से किशन किस तरीके से आता है वो देखो पन discuss करें तो सबसे पहले अपन oxides हो nitrogen में N2O की बात कर रहे है N2O को बोलते है N2O को बोलते है N2O को बोलते है N2O को बोलते है अब तो पता है laughing gas होती है N2O मतला हस N2O इसको बोलते है N2O को बोलते है N2O को बोलते है आपको बता है यह दोनों के दोनों के से है neutral oxide से है बाखी के जितने भी oxide से सारे के सारे acidic oxide से है ठीक है यह कैसे बनाते है अपन N2O की reaction किससे करा रहे है F2O4 अंता परचेसे अब S2O4 समझना भैसा बच्चे से यह क्या है यहांपर F2 कौन सी फोम में F2 कौन सी फोम में प्लसटू की फोम में और यह NO2- यहां F2 किस फो़म में चला गया है F2 प्लसटू की फो़म में मतलब कौन सी reaction होगी है Oxidation Reaction, Fe का यहां पर क्या हो गया है Oxidation, और Na2 में Nitrogen का क्या हो गया है, यहां पर Reduction हो गया है, तो याद रजाएगी कोई दिक्कत नहीं है, अलांकि यह जनरली यह नहीं पुछ जाता है, यह बड़ी Important शीज है, बाकी कर तो आगे जो पढ़ रहे है बना आगे, वो बड़ा Important ह आगे N2O3, सबसे बढ़े खास बात तो N2O3 क्या है, यह कैसा Solid होता है, N2O3 Blue Solid, यह दखने इस बात को, कैसा Solid है यह, Blue Solid, मैंने लिखने को जिस करी, Blue Solid, थोड़ा सा दिखने रहा होगा, विजीबल कम होगा, लेकिन ठीक है, आप थोड़ा सा देखिए कर यह Blue Solid है, कैसे बना आटू की, तो N2O2 की अंदर क्या परजेंट है, क्या परजेंट है, Unpaid Electron, ठीक है, अचा, Unpaid Electron है, तो कैसा भी हो करेगा, अरे कैसा भी हो करेगा, Unpaid का मतलब, Diamagnetic की Paramagnetic, या Paramagnetic, या Paramagnetic, और बोलो, Paramagnetic, तो यह कैसा होता है, Paramagnetic, यह भी बात आपको ध्यान में रखनी है, क्या है, लेट निट्रेट को हीट करा रहे हैं, तो किसका, क्या release हो रहा है, NO2, फिर यह reaction भी मैंने अभी, इससे पहले कुछ एक्क्यूशन कराया थे, जो जहीं में पुछे वे थे, तो sodium की reaction, NO5 से कराते हैं, तो क्या बनता है, NO3 और NO2, मैंने बताया था कि, एक्चिल क्या NO5 जो exit करता है, solid form में, वो NO3 और NO2 positive में करता है, तो यह sodium से electron लेके तो NO2 gas release करवा देगा, और NO3 क्या बना लेगा, NO3, और यह कौन से gas होती है, brown gas, कभी-कभी फूस ले जाता कि, NO2 कौन से gas है, brown gas है, ठीक है, चलो आगे, NO4 को आप direct याद रख लेंगे, कि NO4 की structure तो यह होत है, ठीक है, हाँ, इस case में, देखो, NO2 है, वो कूल करेंगे, तो NO4 में change में जाएगा, और heat करेंगे वापिस तो यह, NO2 में change में जाएगा, मतलब, NO2 यहाँ पर कैसा है, paramagnetic, और NO4 कैसा है, diamagnetic, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर n-pand electron present है, यहाँ पर n-pand electron present है, यहाँ पर n-pand पर n-n-bond present नहीं है, आप से बोले कि यहाँ पर oxo-breezing, तो बिल्कुल oxo-breezing का आ रही है, NO-n-bond present है, पहले सी, दूसरी, HNO3 की reaction P4-roten के साथ करते हैं, यह भी आपका जई advance में पुछा हुआ है, देखो, क्या रहे हो, यह वाली reaction उठाई, यहाँ से यह वाली reaction उठाई के oxides, देखो, क्याँ अपन जो discuss कर रहे हैं, वो क्याँ एक revision की form में discuss करेंगे, आपको revise हो जाए, एक बार आप देखोगे, तो आपको याद होने लग जाएगी चीजे, ठीक है, अब अपन इसके आगे क्या पढ़ने वाले हैं, nitric acid क्यों होता है, उसकी related बहुत अच्छी इसकी reactions हैं, वो discuss करेंगे, सारे के सारे जो भी अपने oxides, nitrogen और phosphorus वाले, उनको अपना आगे discuss करेंगे, nitrogen family में, फिर अपना आगे की बात करेंगे, ओके, thank you for watching.